हलो एवरिवान, मैं डॉक्टर परलवी गुपता, पिडियाट्रिशन, लेनस, मलाड मुंबई से कोरोना का खौफ सब जोगे फैला हुआ है, सबको ये टेंशन है, स्ट्रेस है कि कहीं कोरोना तो नहीं हो जाए तो इसके लिए बच्चों में क्या precaution लिया जा सकता है, आज हम बात करेंगे बच्चों के बारे में, बच्चों को अगर कभी सर्दी, खासी, बुखार हो जाता है, तो पैरन्स को सबसे ज़्यादा टेंशन रहता है कि हॉस्पिटल लेके जाना चाहिए या नहीं लेके जाना सबसे पहले आप उसे एक isolated room में रखिए, अगर बच्चे को fever है, तो अगर आपको लग रहा है कि corona तो कहीं नहीं हो सकता है, अगर आपके area में वो corona है, तो आप उसे एक अलग room में शिफ्ट करिए, आप और members के साथ उसे नहीं रख सकते हैं, उसका अगर fever है, तो उसको आप ध्यान रखिए कि fever को medicines आप उसको दें, फीवर कम करने की, उसे sponge करें, उसका hydration well maintain करें, उसका hydration मतलब अगर बच्चा छोटा है, तो उसे दूद अच्छे से पिलाएं, अगर बड़ा बच्चा है तो पानी liquids ज्यादा पिलाएं, अगर बच्चे का urine output अच्छा है, तो आप थ जरूत है, आप नियर्भा हॉस्पितल में, जहां पे fever cases देखे जा रहे हैं, आप तुरंक लेके जाएं और उसका इलाज कराईए, उसके टेस्ट करवाईए, टेंशन की कोई बात नहीं है, उसके टेस्ट हो रहे हैं, इवन घर पे आके काफी laboratories कर रहे हैं, आप वो टेस्ट है, सब कुछ अलग रखे, अलग धोईए, उसका बातरूम अलग होना चाहिए, बच्चा अगर छोटा है, मास्क नहीं पहन सकता है, तो अब बड़े प्लीज मास्क पहनिया, सारे बच्चे के अटेंड ना करें, एक ही मेंबर घर का बच्चे को अटेंड कर सकता है, जो बच्चा ना तोईस हैं, वाकि घर कीश candidate है, वो सहर चीज को आप दोग सैनितफय करें, यहाँ अप्ले रिमोह्त हैं, जो आपके हाथ में घर सानितियां भी में तो छोटी कल भी है― तो अबक्या करें तो तो अबसे ज़रूरी है, जब आप सैनितिया था टिशु पेपर का कर सकते हैं, यह आप यूज थो कर सकते हो, कप्रे का इस्तेमाल आप कम करिए, बच्चे का हाइड्रेशन वेल मेंटेन करिए, डॉक्त ने जैसे मेडिसन बताईए, उसके आप प्रॉपली बच्चे को दीजे और बच्चे का इलाज करवाईए, दूसरी जरूरी चीज है कि व हम यहाँ पर लेनस्ट में वाक्सिनेशन के लिए और फीवर पेशन्स के लिए एक डिफरेंट तरह का मैनेजमेंट शुरू किया है, जिसमें हम शुरू में जब आते हैं ओपिडी में, तब हम सानिटेशन का एक मोस्ट करते हैं, हमारे सारे होस्पितल के लोग स्टाफ, मा सानिटेशन, हर चीज को स्टेरिलाइज करना, यह हेदगेर पैना, पीपी पैना, सब चीज वो ध्यान रख रहे हैं कि वो खुद भी अपना प्रेटेक्शन करें, आलकोहॉल सानिटाइजर से, दोर नॉब से लेके, चैर से लेके, बेड को लेके, वेंग को लेके, हर चोट अथैश हमारी यह रहते है कि पहले हम वैक्षिनेशन के पैशन्स देखे और फिर बाद में हम अपॉिंट्मेंस ऐसे दें कि सिख पैशन्स को देखें जयसे छोटे बच्चे हैं जिनको फीक्वर है या और कोई प्रॉड्म्स है तो तो गरेड के हम बाकी फीक्वर वाले प जीरो से लेके वन यूर तक, बर्द से लेके वन यूर के एज में, उसमें जो भी वैक्सिनेशन होते हैं, वो बहुत क्रूशिल होते हैं, because वो काफी जान लेवा बिमारियों से protection करते हैं तो वो देना जरूरी है उसमें आप बहुत ज़्यादा delay नहीं कर सकते हैं अगर यदि हम delay करते हैं तो problems यही होती है कि बच्चा अगर घर में है और वो particular virus से या bacteria से बच्चा exposed होता है तो वो बिमारी उसे हो सकती है तो वो बिमारी नहीं हो इसलिए हम vaccinations time to time अगर one year का दे देते हैं तो that is very good one year के बाद के जो vaccinations है वो काफी फिर gaps में आ जाते हैं और वो थोड़ा और delay भी हो जाए तो उसमें कोई और ज़्यादा problem जैसी बात नहीं है रिस्क नहीं है तो अगर आप vaccinations का पुछेंगे तो मैं यही कहूंगी कि अगर आपके आसपास घर के वेल बेबी क्लिनिक है जहां vaccinations दिया जा सकता है जैसे हम केर कर रहे हैं वैसे ही वहां के hospitals भी केर अगर कर रहे हैं तो आप yes, vaccinations अपने बच्चे को लगवाईए प्रायर अपॉइंटमेंट लीजिए प्रायर अपॉइंटमेंट करके जो अपॉइंटमेंट्मेंट्स दे रहे हैं डॉक्टर वहां पे रिस्क काफी काम हो जाता है तो आप इस तरह से अपने बेबी का ध्यान रख सकते हैं वैक्सिनेशन टाइम दे सकते हैं और अगर हमारी आपको कोई भी help लगती है तो आप online appointments के द्वारा हमें contact कर सकते हैं सारी details आपको दी जाएगी तो उससे आप हमारी पूरी help ले सकते हैं We are always there to help you So stay healthy, stay safe Thank you